हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो फिंगर्स हैं काफ़ी थिक हैं और सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ बारीक सीधी खड़ी रेखाएं, कुछ इस तरह की रेखाएं इनकी सभी फिंगर्स के तीनों फैलेंजेस के ऊपर नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना काफ़ी अच्छा माना जाता है, काफ़ी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम थिकनेस की बात करें तो फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, यहाँ से आप थिकनेस को जज कर सकते हैं। ऐसी थिक फिंगर्स का होना अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को इंडिकेट करता है। अगर हम पर्टिकुलर फिंगर्स की लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी गुरु फिंगर यानी तर्जनी उंगली काफ़ी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को नॉलेजेबल बनाता है। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, ज्ञानवान होते हैं, दूसरों को सही गाइड करने वाली, सही रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर नजर आ रही है। और शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति अनुशासन प्रिय होते हैं, न्यायप्रिय होते हैं, एक डिसिप्लिन पर्सनैलिटी ऐसे नेटिव की आपको देखने को मिलेगी। और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में भी ऐसे नेटिव कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो हल्का सा झुकाव अंदर की तरफ होता हुआ, कुछ इसी तरह से बाकी की फिंगर्स यानी बृहस्पति फिंगर का झुकाव भी शनि की तरफ होता हुआ आपको नजर आएगा, जिसकी वजह से थोड़ी वैराग्य की भावना नेटिव के भीतर रह सकती है। लेकिन ओवरऑल सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से क्रिएटिविटी का लेवल अच्छा रहेगा। ऐसे व्यक्ति का अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी जीवन में कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर और मरकरी फिंगर के बीच में बनने वाले गैप को देखें तो आप यहाँ पर देखेंगे एक फेयर गैप आपको इन फिंगर्स के बीच में इस तरह से बनता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर इस तरह के गैप का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, जो काम करने की ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव इन फिंगर्स के बीच में बनने वाला गैप नेटिव को देता है। थोड़ी जिद्दी पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो यह फिंगर थोड़ी सी लो सेट है। अगर हम फिंगर्स के बिल्कुल नीचे यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करें तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी गुरु फिंगर, इनकी शनि फिंगर और सूर्य, तीनों की तीनों फिंगर्स काफी हाई सेट हैं, जबकि इनकी मरकरी फिंगर काफी नीचे से शुरू होती हुई, जिसे हम लो सेट मरकरी फिंगर कहते हैं। इस तरह से मरकरी फिंगर का लो सेट होना थोड़ी शाई टाइप की, थोड़ी हेजिटेशन वाली नेचर नेटिव को दे सकता है। लेकिन इनकी मरकरी फिंगर की लंबाई को अगर देखें तो यह फिंगर लेंथ में काफी अच्छी है, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी स्ट्रांग रहेंगे। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग होता है जिनकी यह फिंगर लेंथ में अच्छी हो और बिल्कुल स्ट्रेट हो। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके गुरु पर्वत की। आप यहां पर देखेंगे यह एरिया जो तर्जनी उंगली के नीचे का भाग है, काफी उभरा हुआ आपको यहां पर नजर आएगा और गुरु माउंट का उभरा हुआ होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। जिन लोगों का बृहस्पति माउंट इस तरह से उठा हुआ होता है, ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, आध्यात्मिक होते हैं और धर्म कर्म के कामों में रुचि दिखाने वाले होते हैं। इसी के साथ साथ आपको यहाँ पर इन रेखाओं की मदद से एक क्रॉस की आकृति बनती हुई भी नजर आएगी। यहाँ पर ऐसा क्रॉस बनना हथेली में सिर्फ यही वो जगह है यहाँ पर क्रॉस बनना अच्छा माना जाता है और कहीं पर भी क्रॉस बने तो उस, उसके कुछ ना कुछ नेगेटिव प्रभाव हो सकते हैं। लेकिन गुरु पर्वत के ऊपर क्रॉस का बनना नेटिव को समाज में आदर सम्मान दिलवाता है। ऐसे व्यक्ति को समाज में काफी अच्छा मान सम्मान प्राप्त होता है और ऐसा व्यक्ति धन के मामले में भी लकी रहता है। इसी के साथ साथ आप देखेंगे कुछ रेखाएं नीचे से ऊपर का रुख करती हुई। इस तरह की रेखाओं का गुरु पर्वत पर पहुँचना बहुत ही पॉजिटिव होता है। इन रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस के नाम से जाना जाता है। जिनकी भी हथेली पर ऐसी रेखाएँ होती हैं, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में निरंतर प्रोग्रेस कर पाने में जरूर कामयाब होते हैं। शनि की बात की जाए तो आप देख पाएँगे शनि का जो माउंट है इनका, यह दब रहा है, जिस वजह से जीवन में संघर्ष की स्थितियाँ भी आती हैं। जीवन में उतार चढ़ाव ऐसे व्यक्ति के जरूर रहते हैं और ऐसे नेटिव को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी कई बार काम करना पड़ सकता है। और अगर हम इनकी भाग्य रेखा की बात करें तो आप देखेंगे एक अच्छी और लंबी भाग्य रेखा इनके हाथ में है। भले ही यह रेखा कुछ जगहों से कटती हुई भी नजर आ रही है। यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा आप देखेंगे कुछ इस तरह से यह रेखा आगे बढ़ रही है और बीच में कुछ ब्रेक्स को इंडिकेट करती हुई और कुछ रेखाएँ इस भाग्य रेखा को इस तरह से काट कर निकलती हुई भी आप देख पाएँगे, जिस वजह से जीवन में काफी अप्स एंड डाउन्स ऐसे व्यक्ति के रहते हैं। इन रेखाओं को स्ट्रेस लाइंस का नाम दिया जाता है और इनकी वजह से जीवन में स्ट्रेस का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएँगे इनका जो सूर्य पर्वत का एरिया है शनि की भांति हल्का सा अंदर की तरफ दबता हुआ नजर आ रहा है। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा, यह जो माउंट है इसको सूर्य का माउंट कहते हैं। इस तरह से सूर्य माउंट का दबना नेटिव के जीवन से यश को कम करता है। ऐसा व्यक्ति जिसका सूर्य पर्वत दब रहा हो, दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। लेकिन सूर्य रेखा का मौजूद होना एक अच्छी पहचान सोसाइटी में दिलवाने में भी नेटिव को हेल्प करता है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की सूर्य रेखा इनकी हथेली में नजर आएगी। अगर हम इनके मरकरी माउंट की बात करें तो भले ही यह माउंट हमें लो सेट होता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन काफी उठा हुआ, जिस वजह से नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन अच्छा रहेगा और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल स्ट्रांग रहते हैं। और इस माउंट के ऊपर इस तरह की खड़ी रेखाओं का मौजूद होना नेटिव को काफी अच्छी हीलिंग कैपेबिलिटीज देता है। इन रेखाओं को हीलिंग लाइंस कहा जाता है और बुध पर्वत के ऊपर ऐसी रेखाएँ हों तो ऐसा व्यक्ति काफी अच्छा हीलर हो सकता है। दूसरों की प्रॉब्लम्स को समझने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। ऐसा व्यक्ति अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के माध्यम से दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने वाला होता है। इनके हाथ में मिस्टिक क्रॉस का साइन बन रहा है। यहाँ पर जो क्रॉस का चिन्ह बनता है यह नेटिव को गजब की सिक्स सेंस देता है। ऐसे व्यक्ति की छठी इंद्री सक्रिय होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को होता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो या अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, ऐसी चीजों का आभास नेटिव को पहले से ही हो जाता है। इस तरह का क्रॉस होने से नेटिव की रुचि ओकल्ट साइंसेस में भी देखी जा सकती है। जैसे यह पामिस्ट्री है, एस्ट्रोलॉजी है, टैरो कार्ड्स, वास्तु, रेकी जैसी विद्याएँ हैं, ऐसी विद्याओं में भी नेटिव की रुचि आपको देखने को मिलती है और ऐसा व्यक्ति किसी ऐसी विद्या को सीखने की क्षमता भी रखता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। आप देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है सीधा इनके गुरु पर्वत के ऊपर पहुँचती हुई आपको नजर आएगी। यह जो एरिया है गुरु का एरिया है, यहाँ पर हार्ट लाइन का पहुँचना बहुत ही पॉजिटिव होता है। ऐसे व्यक्ति दिल के बहुत अच्छे होते हैं जिनकी यह हार्ट लाइन गुरु पर्वत को टच कर जाए या गुरु पर्वत तक पहुँच जाए। ऐसे व्यक्ति जो भी काम करते हैं पूरे दिल से करते हैं। अगर ऐसा व्यक्ति अध्यात्म में जाता है, पूजा पाठ या भक्ति करता है तो वो भी पूरे दिल से करता है। यहाँ पर आप देख पाएंगे इनके हाथ में आपको एक फोर्क बनता हुआ नजर आएगा। यह जो फोर्क है इसे विष्णु चिन्ह के नाम से पामिस्ट्री में जाना जाता है। जिनकी हथेली पर भी ऐसा विष्णु सिंबल बन रहा हो, ऐसा व्यक्ति अगर ईमानदारी के रास्ते पर चलकर जीवन में काम करता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की जीवन में जरूर मिलती है। इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से, शॉर्टकट से या किसी तरह की चीटिंग या फ्रॉड से धन कमाने की कोशिश जीवन में करता है तो बड़ी दिक्कतों का सामना भी नेटिव को करना पड़ सकता है। ओवरऑल हार्ट की लाइन काफ़ी अच्छी है, लेकिन यहाँ पर आकर देखें कुछ रेखाएं डाउनवर्ड चलती और क्रॉस करती हुई आपको हार्ट लाइन को नजर आएंगी। तो लेटर एज में चलकर थोड़ी ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतें, थायराइड या डायबिटीज जैसी प्रॉब्लम्स का सामना नेटिव को करना पड़ सकता है। ओवरऑल इनकी जो माइंड लाइन है काफ़ी अच्छी है। आप देखेंगे बिल्कुल जीवन रेखा से हटकर चलती हुई मस्तिष्क रेखा और यहाँ पर एक गैप इंडिकेट करती हुई। ऐसे व्यक्ति बचपन से ही इंडिपेंडेंट होते हैं, अपने सभी डिसीजंस खुद से लेने की क्षमता ऐसे व्यक्ति के भीतर भरपूर होती है। और ओवरऑल एक लंबी मस्तिष्क रेखा का होना काफ़ी पॉजिटिव साइन है, लेकिन यह रेखा थोड़ा सा झुकती हुई नजर आ रही है। मेमोरी तो बहुत अच्छी रहेगी ऐसे नेटिव की, और ऐसा व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति की बौद्धिक क्षमता, लॉजिकल जो कैपेबिलिटी है वो स्ट्रांग रहती है, लेकिन झुकी हुई रेखा होने की वजह से थोड़ी ओवर थिंकिंग की समस्या का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है, जिस वजह से थोड़ा तनाव या स्ट्रेस नेटिव को परेशानियां देता है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप देखेंगे जीवन रेखा अच्छी लंबाई में नजर आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव की एज 80 से 85 के बीच में रहने की संभावनाएं देखी जा सकती हैं। लगभग इस एरिया तक इस रेखा का पहुंचना काफी पॉजिटिव होता है। ओवरऑल कोई मेजर इशू हमें इनकी जीवन रेखा के जरिए नजर नहीं आ रहा। जीवन रेखा के साथ साथ चलने वाली मंगल रेखा नेटिव की एनर्जी को स्ट्रॉन्ग करती है। काफी अच्छी एनर्जी एंड स्टैमिना नेटिव के भीतर आपको देखने को मिलेगा। जिनके हाथ में मंगल रेखा होती है ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में भी कामयाब रहते हैं, लेकिन थोड़ी एग्रेसिव नेचर एट टाइम्स आपको इनकी देखने को मिल सकती है।
अगर हम इनके वीनस यानी शुक्र पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे यह एरिया आपको काफ़ी उभरा हुआ नजर आएगा, लेकिन इस माउंट के ऊपर काफ़ी सारी वरी लाइंस भी मौजूद हैं। इस माउंट का उभरा हुआ होना काफ़ी पॉजिटिव संकेत देता है कि लोगों का जो शुक्र पर्वत है उभरा हुआ हो, ऐसे व्यक्ति को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिलती हैं, हर तरह के कंफर्ट्स को ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में एंजॉय कर पाता है। लेकिन इस माउंट के ऊपर जो आड़ी रेखाएं आप देख रहे हैं, यह वाली रेखाएं, इन्हें हम वरी लाइंस के नाम से जानते हैं। यह जितनी ज़्यादा होती हैं उतनी ज़्यादा चिंताएं परिवार की तरफ से नेटिव को मिलती हैं। रिलेशनशिप्स में भी नेटिव को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी रेखाएं होने से कोई ना कोई चिंता, कोई ना कोई परेशानी, पारिवारिक समस्या नेटिव को परेशान करती है। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनका चंद्र पर्वत का एरिया काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारी ऐसी रेखाएं नजर आएंगी जो नीचे से ऊपर का रुख कर रही हैं। ऐसी रेखाओं को ट्रैवल लाइंस के नाम से जाना जाता है। अगर हाथ में ऐसी रेखाएं मौजूद हों तो नेटिव अपने जीवन में काफ़ी सारी यात्राएं करता है। इवन लंबी दूरी की यात्राएं ऐसे व्यक्ति के जीवन में अधिक रहती हैं। फॉरेन ट्रैवल्स ऐसे व्यक्ति के जीवन में आपको काफ़ी अधिक देखने को मिलेंगे। लेकिन जब यहाँ पर आड़ी रेखाएं भी साथ-साथ मौजूद हों तो यह रेखाएं नेटिव की एंग्जाइटी को बढ़ाती हैं। ऐसी रेखाएं होने से थोड़ी बेचैनी की समस्या नेटिव को जीवन में परेशानियां दे सकती हैं। दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।